हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Isha stitching help में। इस वीडियो में gents half shirt ki cutting किस तरह से करते हैं देखेंगे। तो दोस्तों वीडियो में अंत तक बने रहें और इसी तरह की कटिंग और stitching का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि आने वाले हमारे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों शर्ट का नाप देख लेते हैं। लंबाई है 26 इंच, सीना है 34 इंच, शोल्डर है 17 इंच, आस्तीन है 9 इंच और मोहरी 13 इंच, कॉलर है साढ़े तेरह इंच। तो इन्हीं नापों से दोस्तों आज हम shirt ki cutting करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर एक सीधी लाइन करेंगे। शर्ट की लंबाई है 26 इंच, तो इसमें एक इंच प्लस करेंगे क्योंकि दोनों तरफ हाफ हाफ इंच दबाव रहेगा, तो एक इंच प्लस करेंगे और 27 इंच पे निशान लगाएंगे। पौने दो इंच यहाँ पर प्लेट के लिए लेंगे। यहाँ पर शोल्डर डाउन का निशान लगाएंगे, तो शोल्डर है 17 इंच, तो यहाँ पर हम दो इंच पे निशान लगाएंगे। और यहाँ पर आर्म होल का निशान लगाएंगे, तो आर्म होल का निशान हम सीना के हिसाब से लगाएंगे, सीना का चौथा हिस्सा रखेंगे। तो यहाँ पर सीना है चौंतीस इंच और चौंतीस का चौथा हिस्सा करेंगे साढ़े आठ इंच, लेकिन इसमें यहाँ पर हम हाफ शर्ट है तो हाफ इंच माइनस कर देंगे, तो आठ इंच पे लगाएंगे। ये देखिए इस तरह से। कॉलर है साढ़े तेरह इंच, तो यहाँ पर हम सवा दो इंच और एक सूत लेंगे कॉलर के लिए। और ऊपर से नीचे जो हाला रहता है उसके लिए यहाँ पर ढाई इंच लेंगे। इसके बाद यहाँ पर शोल्डर का निशान लगाएंगे। शोल्डर है सत्रह इंच, तो सत्रह का हाफ करेंगे साढ़े आठ, तो यहाँ से ये देखिए साढ़े आठ इंच लेंगे। उसके बाद हाफ इंच दबाव के लिए लेंगे। इसके बाद यहाँ पर भी शोल्डर का हाफ रखेंगे साढ़े आठ और हाफ इंच अंदर की तरफ निशान लगाएंगे आर्म होल को शेप देने के लिए। और यहाँ पर सीने का निशान लगाएंगे, तो सीना है चौंतीस इंच और उसका चौथा हिस्सा होगा साढ़े आठ इंच। और ये लूजिंग शर्ट है तो यहाँ पर हम ढाई इंच लूजिंग देंगे तो ग्यारह इंच, तो यहाँ से ग्यारह इंच लेंगे। इसके बाद जितना हम सीने पे निशान लगाए हैं उतना ही यहाँ पर बॉटम में लगाएंगे। इसके बाद बॉटम से सीना तक जब शेप देंगे तो इस तरह से राउंड फंटी से देंगे, हल्का राउंड करेंगे, इस तरह से राउंड नहीं करेंगे, हल्का राउंड करेंगे। ये देखिए यहाँ पर दो इंच पे इस तरह से निशान लगाएँगे और इस तरह से ओपन कर लेंगे। ये देखिए ओपन शेप दे देंगे। यहाँ पर हाफ़ इंच अंदर की तरफ़ निशान लगाएँगे, ये देखिए इस तरह से, और आर्म होल को राउंड करेंगे, कॉलर को भी राउंड कर लेंगे। यहाँ पर कट लगा लेंगे देखिए प्लेट के पास। इसके बाद हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। यहाँ पर बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। यहाँ पर ये देखिए कोर को छोड़ते हुए इस तरह से हम निशान लगा लेंगे। और यहाँ से जितना हम फ्रंट में सीने का निशान लगाए हैं उसमें हाफ़ इंच माइनस करेंगे और निशान लगाएँगे। तो हमने सीना फ्रंट में लगाया था 11 इंच, तो यहाँ पर हाफ़ इंच माइनस करेंगे साढ़े दस। इसके बाद ये देखिए जहाँ पर हम निशान बनाए हैं इस तरह से पकड़ेंगे और इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। फ्रंट को इसके ऊपर रखेंगे और यहाँ से रखेंगे ये देखिए कोर को छोड़ते हुए। यहाँ पर शोल्डर ज्वाइंट के लिए बैक पार्ट डाउन का निशान लगाएँगे। तो हमने ये देखिए शोल्डर को डाउन किया था दो इंच, तो इंची टेप को इस तरह से रखेंगे दो इंच पे और यहाँ पर साढ़े तीन इंच इस तरह से निशान लगा लेंगे। इसके बाद इस निशान को किनारे पे रखेंगे। बैक में शोल्डर का निशान लगाएँगे तो शोल्डर का हाफ होगा साढ़े आठ इंच और हाफ इंच दबाव के लिए तो नौ इंच, तो यहाँ पर हम नौ इंच लेंगे। यहाँ पर इस तरह से सीधा कर लेंगे। यहाँ पर ये देखिए इस तरह से हल्का राउंड करेंगे और यहाँ पर बॉटम में निशान बना लेंगे इस तरह से। इसके बाद जब बॉटम की कटिंग करेंगे तो यहाँ पर दो सौ छोड़ते हुए कटिंग करेंगे और यहाँ पर लाकर मिलाएँगे।
यहाँ पर सेंटर का कट लगाएँगे। इसके बाद आस्तीन की कटिंग करेंगे। यहाँ पर आस्तीन की कटिंग करेंगे तो इस तरह से डबल करके फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद एक बार और फोल्ड करेंगे। यहाँ पर नीचे से देखिए दो इंच पे इस तरह से निशान लगा लेंगे फोल्डिंग करने के लिए, बॉटम को फोल्डिंग करने के लिए आस्तीन में। आस्तीन की लंबाई है नौ इंच, तो यहाँ पर हम साढ़े नौ इंच पे निशान लगाएँगे क्योंकि ऊपर की तरफ जो हमारा शोल्डर है उस तरफ हाफ इंच दबाव रहेगा, तो यहाँ पर हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे, साढ़े नौ इंच। यहाँ पर भी एक निशान और लगाएँगे। यहाँ पर आर्म होल डाउन का निशान लगाएँगे तो यहाँ पर साढ़े तीन इंच रखेंगे। इसके बाद यहाँ से यहाँ हम आर्म होल लेंगे तो हमने आर्म होल रखा था आठ इंच, तो यहाँ पर भी हम आठ इंच लेंगे। इसके बाद मोहरी का निशान लगाएँगे, मोहरी है तेरह इंच तो तेरह का हाफ करेंगे साढ़े छः इंच, तो यहाँ से हम साढ़े छः इंच लेंगे। उसके बाद एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे। यहाँ पर इस तरह से ये देखिए राउंड कर लेंगे। यहाँ पर सेंटर का कट लगाएँगे और यहाँ पर जहाँ पर हम फोल्डिंग करेंगे वहाँ पर भी इस तरह से कट लगा लेंगे ताकि जब हम stitching करेंगे तो आसानी होगी। इसके बाद हम एक साइड को डाउन करेंगे, ये देखिए जहाँ पर हमने डाउन किया है वो फ्रंट में आएगा और जिस तरफ हम डाउन नहीं किए हैं वो बैक में आएगा। इसके बाद हम शोल्डर की कटिंग करेंगे। यहाँ पर शोल्डर की कटिंग करेंगे। ये हमारा फ्रंट में बचा हुआ कपड़ा है तो इसी में हम शोल्डर की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले इसको सीधा करेंगे।
उसके बाद इस तरह से डबल करके फोल्ड करेंगे। इसके बाद इस सबसे पहले यहाँ पर हम शोल्डर की चौड़ाई का निशान लगाएँगे तो हम किस तरह से रखेंगे तो हम यहाँ पर पहले दिखा देते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारा फ्रंट है और ये बैक है तो हमने डाउन किया था साढ़े तीन इंच। ये देखिए हमने शोल्डर को डाउन किया था दो इंच और यहाँ पर साढ़े तीन इंच निशान लगाया था तो इस निशान को हम किनारे पे रखे थे तो हम, हमारा जो बैक है वो साढ़े तीन इंच डाउन हुआ है। तो इस हिसाब से हम शोल्डर की चौड़ाई रखेंगे। तो यहाँ पर हमने बैक को साढ़े तीन इंच डाउन किया है तो इसमें दो इंच प्लस करेंगे तो साढ़े पाँच इंच। तो यहाँ से हम साढ़े पाँच इंच लेंगे। यहाँ पर भी सेम निशान लगाएँगे साढ़े पाँच। इसके बाद शोल्डर की लंबाई का निशान लगाएँगे तो शोल्डर का हाफ़ होगा साढ़े आठ और हाफ़ इंच दबाव के लिए तो नौ इंच। सेम निशान यहाँ पर भी लगाएँगे नौ इंच। इसके बाद यहाँ पर हम दो सूत एक्स्ट्रा लेंगे तो यहाँ पर हम सवा नौ इंच पे एक और निशान लगाएँगे। इसके बाद कॉलर का निशान लगाएँगे तो हमने फ्रंट में कॉलर के लिए लिया था सवा दो इंच और एक सूत तो यहाँ पर हम दो सूत प्लस करके लेंगे क्योंकि यहाँ पर हमने दो सूत एक्स्ट्रा निशान लगाया है तो यहाँ पर भी हम दो सूत प्लस करेंगे। तो यहाँ पर हम लेंगे ढाई इंच और एक सूत। इसके बाद ऊपर हम ये देखिए डेढ़ इंच लेंगे, क्योंकि हमारा जो कॉलर है साढ़े तेरह इंच है तो यहाँ पर हम डेढ़ इंच लेंगे ऊपर की तरफ़। इसके बाद जब शोल्डर की चौड़ाई को शेप देंगे तो राउंड फंटी से देंगे, क्योंकि हमारा जो आस्तीन है राउंड रहता है, ये देखिए जहाँ पर ज्वाइंट होगा यहाँ पर तो राउंड रहेगा तो इसको भी हम राउंड करेंगे। यहाँ पर ये देखिए इस तरह से सेंटर का कट लगाएँगे यहाँ पर भी। तो इस तरह से दोस्तों gents half shirt ki cutting आसानी से कर सकते हैं।